राजधानी दिल्ली जिसके जाने से करोडों लोग दुख भरे आसों से विलाप कर रहे थे देखते ही देखते मुंबई की सारी सडके भिल से भर गई पैर रखने की भी जगह नहीं बची थी मुंबई की सडकों पर क्योंकि पार्थिव शरीर मुंबई लाया जाना था और अंतिम संसकार भी मुंबई में ही होना था नाकपूर, कानपूर, दिल्ली, चैन्नई, मदराज, बैंगलोर, पुने, नासी और पूरे देश से मुंबई आने वाली रेल गाड़ी और बसों में बैठने को जगह नहीं थी सब जल्द से जल्द मुंबई पहुचना चाहते थे और देखते ही देखते अरब सागर वाली मुंबई जन सागर से भर गई कौन था ये शक्स जिसके अंतीम दर्शन की लालसा में जन सैलाब रोते बिलगते मुंबई के और बढ़ रहा था देश में यह पहला प्रसंग था जब बड़े बुजर्ग छोटे छोटे बच्चों जिसे चाती पीट-पीट कर रो रहे थे महलाय आक्रोश कर रही थी और कह रही थी मेरे पिता चले गए अब कौन है हमारा यहाँ चंदन की चिता पर जब उसे रखा गया तो लाखो दिल रुदन से जल रहे थे अरब सागर अपनी लहरों के साथ किनारों पर थपकता और लौड जाता फिर थपकता फिर लौड जाता शायद अंतिम दर्शन के लिए वह भी जोर लगा रहा था चिता जली और करोडों लोगों की आखे बरस में लगी किस के लिए बरस रही थी ये आखे कौन था इन सब का पिता किस की जलती चिता को देख कर जल रहे थे करोडों दिलों के अगनी कुंड कौन था यह जो छोड़ गया था इनके दिलों में आंधिया कौन था वह जिसके नाम मात्र लेने से गरज उठी थी बिजलिया मन से मस्तिक्ष तक दोड जाता था उरजा का प्रवाह कौन था वह शक्स जिसने छीन लिये थे खाली कास से इनके हाथों से और थमा दी थी कलम लिखने के लिए एक नया इतिहास आखों में बसा दिये थे नए सपने ओठों पर सजा दिये थे नए तराने धमनियों से प्रवाहित कियाता स्वाभिमान अभिमान को दास्यता की जंजीरे तोडने के लिए दिया प्रग्या का शस्त्र चिता जल रही थी अरब सागर के किनारे और देश के हर गाओ के किनारे में जल रहाता एक समशान हर एक शक्स की आखों में और दिल में भी जो नहीं पहुंच सका था अरब सागर के किनारे एक टक देख रहा था वह उसकी प्रतिमा या गाओ के उस जिंडे को जिसमें निला चक्र लहरा रहा था क्या बैठा था भूख प्याज भूल कर अपने समुह के सार उस जगह जिसे वो बुद्ध विहार कहता था क्यो गाओ शहर में सारे समुह भूख के पैसे बैठे थे उसकी चीता की आग ठंडी होने का इंतजार करते हुए कौन सी आग थी जो वह लगा कर चला गया था क्या विद्रो की आग थी या थी वह संघर्ष की आग भूखे नंगे बदनों को कपडों से ढखने की थी आग असमानता की धजिया उड़ा कर समानता प्रस्थापित करने की आग चवदार तालाब पर जलाई हुई आग अब बुझने का नाम नहीं ले रही थी धू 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 जलती मनस्पृती धूवे के साथ खतम हुई थी या यह वह आग थी जो जला कर चला गया था वह सारे ग्यान पीट, स्कूल, कॉलेज, मरुभुमी जैसे लग रहे थे युवा युवतियों की कलकलाहट आज मौन थी जिनोंने हाथ में कलम थमाई शिक्षा का महत्व समझाया जिने का मकसद दिया राष्ट प्रेम की ओत्र प्रोत भावना जगाई वह युगंदर वह प्र जग्या तेज ने चेहरे पर रोश्निया बखेरी थी, क्या वह अंधरे में गूम हो रहा था? बड़ी अजीब कश्मकश थी, भारत का महान पत्रकार, अर्थ शास्त्री, दूर दुर दुरुष्टा, क्या दुरुष्टी से ओजल हो जाएगा? सारे मिलो पर ऐसा लग रहा था, जैसे हरताल चल रही हो, सुभह शाम आवाज देकर जगाने वाली धुआ भरी चिमनिया भी आज चूप चाप थी, खेतों में हल नहीं चला पाया किसान, क्यो? सारे ओफिस, सारे कोड, सारी कचहरिया सूनी हो गई, जैसे सुना हो जाता है बेटी के बिदा होने के बाद बाप का आंगन, सारे खेती हर मजदूर, किसान, असमन जसमे थे, ये क्या हुआ? उनके सीर का छत्र छीन गया, वह जो चंदन की चिता पर जल रहा है, उसने ही तो जलाई थी जबरान जोट, मजदूर आंदूलन का वही तो था आधूनिक भारत में मसीहा, सारी मिलो पर होती थी जो हरता ले आंदूलन, अपने अधिकारों के लिए उसकी प्रेरना भी तो वही था, जिसने मजदूरों को अपना स्वतंतर पक्षे दिया, और समिधान में लिगधी वह सभी बाते जिनोंने किसानों, खेतिहारों, मजदूरों के जीवन में खुशिया बखे री थी, इधर नाकपूर की दिख्षा भुमी पर मातम पसरा था, लोगों की चीखे सुनाई दे रही थी, बाबा चले गए, हमारे बाबा चले गए, आधूनिक भारत का वो सपुत्रे जिसने भारत में लोकतंतर का बिजारोपन किया था, जिसने भारत के समिधान को रचकर भारत को लोकतंतरी गणरज्य बनाया था, हर नागरिक को समानता, स्वतंतरता और न्याय का अधिकार दिया था, वो देने का अधिकार दे कर देश का मालिक बनाया था, क इस प्रतिग्याओं की गुंज अभी आसमान में ही तो गुंज रही थी। गुंज शान्थ होने से पहले बाबा शान्थ नहीं हो सकते। भारत के इतियास में नई करवट ली थी। जनसाइलाब मुंबई की सडकों पर बह रहा था। भारतिय संस्कृति में तुच्छ कहलाने वाली नारी जिसे हिंदु कोडबिल का सहारा बाबा ने देना चाहा। और फिर समिधान में उसके हक आरक्षित किये। ऐसी मा बहने लाखों की तादात में समशान भूमी पर थी। जो अपने आप में एक विश्व विक्रम था। भारत का ये हजुगंधर, समिधान निर्माता, प्रग्या तेज, प्रग्या सूर्य, महा सूर्य, कल्प पुरूश, नव भारत को नवचेतना दे कर चला गया। एक उर्जास्त्रोत दे कर समानता, स्वातंतरता, न्याय अद्धुता का पाथ बड़ा कर उस प्रग्या सूर्यक की प्रग्या किर्णों से रोशन होगा हमारा देश, हमारा समाज और हम और पूरे विश्वास के साथ हम आगे बढ़ेंगे हातों में हात लीए। मानता के रास्ते पर जहा कभी सुर्यास्त नहीं होगा। जहां कभी सुर्यास्त नहीं होगा